तो भारतीय जनता पार्टी के व्यवहार से लगता है जैसे वो आतंकवादी पार्टी हो, जैसे वो लोगों को आतंकित करना चाहती हो, डराना चाहती हो, क्योंकि उनका देश के संविधान में भरोसा नहीं है, वो मनुस्मृति के हिसाब से देश चलाना चाहते हैं। बिधूड़ी जी ने जो किया व्यवहार, वो केवल बिधूड़ी का व्यवहार नहीं है, वो पूरी भारतीय जनता पार्टी का असल चरित्र है। तो ये ये ऐसे लोग संसद में अगर जाएंगे तो देश बर्बाद होना तय है। भारतीय जनता पार्टी नफरत से भरी हुई है, खासतौर पर S C, S T, OBC और माइनॉरिटी को लेके तो उनके अंदर नफरत बहुत ज्यादा है। मुसलमान तो वो केवल नाम इस्तेमाल करते हैं वोट को पोलराइज करने के लिए। और बिधूड़ी जी का तो व्यवहार के बारे में सब जानते हैं पहले से ही, जिस तरह वो बदमाशों की तरह, गुंडों की तरह व्यवहार करते हैं, लड़ाई झगड़ा कर फिजिकल फाइट करने वाली गाली गलौज की भाषा इस्तेमाल करते हैं।
ये बहुत बड़ा बयान, ये बहुत सर जो उनके सरदार हैं नरेंद्र मोदी, लेकिन सरदार तो बड़े अच्छे हैं, सबकी बात करते हैं। वे कहते हैं सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास
और मेजोरिटी का विनाश, उस शब्द को वो बोलते नहीं करते हैं। जो बोलते हैं वो कभी नहीं करते, जो नहीं बोलते वो अक्सर करते हैं।
कुछ दिनों पहले संस्कारी पार्टी के एक सांसद रमेश बिधूड़ी ने बहुजन समाज पार्टी के मुस्लिम सांसद को अपशब्द कहे थे, वो भी लोकतंत्र के सबसे बड़े मंदिर में। आरोपी सांसद के ऊपर बीजेपी ने कोई कार्रवाई नहीं की। लोकसभा स्पीकर ने कहा कि बिधूड़ी चिंता मत करो, इस बार हम तुम्हें माफ कर रहे हैं, दूसरी गलती का हम इंतजार कर रहे हैं, जब तुम दूसरी बार गलती करोगे तब हम सोचेंगे, विचार करेंगे तुम्हारे खिलाफ कोई कार्रवाई करें या ना करें। मेरे साथ हैं दिल्ली सरकार के पूर्व मंत्री RAJENDRA PAL GAUTAM जी। सर, कैसे देखते हैं उसी आरोपी सांसद को अब प्रमोशन दिया गया है?
हाँ, उनको चुनाव में सचिन पायलट के खिलाफ राज, राजस्थान के अंदर जिम्मेदारी दी है। और मैं सच बताऊं तो ये बिधूड़ी जी ने जो किया व्यवहार, वो केवल बिधूड़ी का व्यवहार नहीं है, वो पूरी भारतीय जनता पार्टी का असल चरित्र है। भारतीय जनता पार्टी नफरत से भरी हुई है, खासतौर पर S C, S T, OBC और माइनॉरिटी को लेके तो उनके अंदर नफरत बहुत ज़्यादा है। मुसलमान तो वो केवल नाम इस्तेमाल करते हैं वोट को पोलराइज करने के लिए। और जिस तरह का व्यवहार उन्होंने किया वो बेहद शर्मनाक है। और, और एक बहुत बड़े समाज को जिसकी संख्या लगभग 20 करोड़ है, उसको आतंकित करने वाली है। तो मैं तो कहूँगा कि आतंक, मैंने तो एक एडवोकेट होने के नाते टेररिज्म की डेफिनेशन को पढ़ा है, आतंकवाद की डेफिनेशन को पढ़ा है। किसी में भय पैदा कर देना, आतंक पैदा कर देना, टेरर क्रिएट कर देना, बेसिकली वही आतंकवाद होता है। तो भारतीय जनता पार्टी के व्यवहार से लगता है जैसे वो आतंकवादी पार्टी हो, जैसे वो लोगों को आतंकित करना चाहती हो, डराना चाहती हो।
क्योंकि उनका देश के संविधान में भरोसा नहीं है, वो मनुस्मृति के हिसाब से देश चलाना चाहते हैं। अगर 2024 में वो आए, हालाँकि आएँगे नहीं, वो बुरी तरह हारने वाले हैं, लेकिन अगर आ जाते हैं जैसा वो सोचते हैं तो वो संविधान को बदलेंगे और भारत में मनुस्मृति लागू करेंगे। जिस तरह हम देख रहे हैं कई जगह जहाँ उनकी सरकारें हैं, वहाँ वो मनुस्मृति को पढ़ाने का भी कोर्स में यूनिवर्सिटीज़ में शामिल करने का उनका काम चल रहा है। तो अल्टीमेटली तो जो उनका ओरिजिनल फिलोसफी है, जो पूरी तरीके से वर्ण व्यवस्था और जातिवाद पर आधारित मनुस्मृति के हिसाब से है, उसको चलाने की उनकी सोच है। वो जैसे ही वो पूरी तरीके से एब्सोल्यूट पावर उनके हाथ में देश में आ जाएगी, वो देश में बहुदलीय प्रणाली को ख़त्म करेंगे। वो जो एक राष्ट्र एक चुनाव की बात करते हैं, one nation one election, basically कल को वो वन पार्टी भी कहेंगे, क्योंकि बहुराष्ट्रीय वो बहु पार्टी है प्रणाली में उनका भरोसा नहीं है और वो नहीं चाहते कि रीजनल पार्टीज उभरें, वो चाहते हैं पूरे देश पे उनका शासन हो, तो फिर पूरे देश की पूरी संपत्ति, वैसे तो वो ऑलरेडी सब कुछ कब्जाए हुआ, लेकिन जो उनकी सोच है, मुझे लगता है कि ये इस तरह का आचरण तमाम बीजेपी के लोगों का है और पूरे देश के S C S T O B C minorities को ये समझ लेना चाहिए कि अगर आप कोई जायज़ भी डिमांड करते हैं तो आपको संसद से तुरंत आपकी सस्पेंशन कर दी जाती है, लेकिन एक आतंकित करने वाला, इतनी बड़ी कम्युनिटी को इतना भयंकर गंदा शब्दों इस्तेमाल करने वाले सांसद को जिस तरह स्पीकर साहब कह रहे हैं आपको चेतावनी दी जाती है, तो इसका मतलब ये है कि स्पीकर साहब के भी मन में न्याय नहीं है, और होगा भी कैसे, जिस पार्टी से वो हैं उस पार्टी के मन में न्याय नहीं है।
हम्म गलती कीजिए।
तो मुझे लगता है S C S T O B C और माइनॉरिटी के लोगों को इस सच को समझना पड़ेगा।
लेकिन सर बड़ा सवाल है, आपने कहा कि आपने आतंकवाद के बारे में पढ़ा है, कौन आतंकवादी हैं, दानिश अली या फिर बिधूड़ी?
नहीं, जो व्यवहार है, जो शब्दों का जिस तरह का इस्तेमाल किया जा रहा है पूरे इतने बड़े समाज को आतंकित करने का, तो वो तो विधूड़ी है, ऑफ कोर्स विधूड़ी। और विधूड़ी जी का तो व्यवहार के बारे में सब जानते हैं पहले से ही, जिस तरह वो बदमाशों की तरह, गुंडों की तरह व्यवहार करते हैं, लड़ाई झगड़ा कर, फिजिकल फाइट करने वाली गाली गलौज की भाषा इस्तेमाल करते हैं।
ये बहुत बड़ा बयान, ये बहुत सर
तो ये, ये ऐसे लोग संसद में अगर जाएँगे तो, और नई संसद में जो एक शुरुआत हुई है, किस तरह की, किस तरह के सांसद देश को होने चाहिए, मिलने चाहिए, ये भाजपा से अगर लोगों ने सीखा तो देश बर्बाद होना तय है। इसलिए देश के लोगों को चाहिए कि ऐसे सांसदों को जीतने ना दें। मुझे लगता है वहाँ की जनता अफसोस मना रही होगी कैसे व्यक्ति को उन्होंने सांसद चुना, मतलब जिसके भाषा कितनी गंदी है, जिसका व्यवहार गुंडों के जैसा है, तो ऐसे लोग सांसद होंगे तो आम लोगों के बारे में तो कोई सोचेगा नहीं फिर।
सर सवाल ये है कि जिस तरीके से आप उन्हें आतंकवादी बोल रहे हैं, बहुत बड़ा बयान आपका है, जिम्मेदारी से बोल रहे हैं या फिर जुबान फिसल गई? क्योंकि
नहीं नहीं, मैं जुबान नहीं फिसलती, हाँ। सोच समझ के बोलता हूँ, उनके शब्दों से आतंक पैदा होता है।
जैसे मेरे क्षेत्र में जाके प्रवेश साहिब सिंह वर्मा ने वहाँ भाषण दिया और भाषण देते वक्त उन्होंने कहा कि यहाँ मुसलमानों का बायकाट कर दो, इनसे सामान मत खरीदो। तो ये आतंकवादी की भाषा नहीं है तो किसकी है? क्या ये डरावना डरावना नहीं है? क्या इतनी बड़ी कम्युनिटी को आप बाइकआउट करके उसमें डर पैदा नहीं कर रहे हैं?
बिल्कुल।
तो इसको आप क्या कहेंगे? टेररिज्म ही तो एक तरह का ये भाई डर पैदा करना, भय पैदा करना, टेरर क्रिएट करना, इसी से तो ये डेफिनेशन बनी है।
लेकिन बीजेपी कहती है कि बहुत संस्कारी पार्टी है, जो उनके सरदार हैं नरेंद्र मोदी, लेकिन सरदार तो बड़े अच्छे हैं, सबकी बात करते हैं। वे कहते हैं सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास
और मेजोरिटी का विनाश। उस शब्द को वो बोलते नहीं, करते हैं। जो बोलते हैं वो कभी नहीं करते, जो नहीं बोलते वो अक्सर करते हैं। सबका विकास यानी केवल सो कॉल्ड अपर कास्ट का विकास, ठीक है। सबका विश्वास, हाँ विश्वास सबका लेंगे। वोट तो एससी का भी चाहिए, एसटी का भी चाहिए, OBC का भी चाहिए, अब तो पसमानदा के कि माइनॉरिटी का भी चाहिए। तो विश्वास सबका चाहिए, विकास कुछ खास दोस्तों का चाहिए। अडानी अंबानी जैसे कुछ खास दोस्त हैं, उनको उनका विकास चाहिए।
आपने कहा कि अगर 2024 में नरेंद्र मोदी आते हैं, Congress party, Aam Aadmi party, Bahujan Samaj party, Samajwadi party, RJD, RLD, जो तमाम पार्टियां हैं, इनका अस्तित्व ही खत्म हो जाएगा।
इसमें कोई संदेह ही नहीं है, और किसी को संदेह है तो वो सोच रहे उसका खात्मा होने वाला है। और मैं लेकिन बता दूं, एनडीए बुरी तरह हारने वाला है 2024 के चुनाव में। उनकी सीटें 200 के आसपास मुश्किल से पहुंच पाएंगी और ये इंडिया गठबंधन जीतने वाला है। लेकिन मैं एक बात अपने S C S T OBC minority के लोगों को कहना चाहता हूं कि इंडिया गठबंधन जीतने के बाद भी आप इतनी उम्मीद ना करना कि इंडिया गठबंधन की सरकार बनने से आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा। एक जंग फिर आपको इंडिया के खिलाफ भी करनी पड़ेगी अपने उन अधिकारों को लेने के लिए जिनके लिए आप इंडिया को जिताने वाले हैं। क्योंकि सामाजिक न्याय के सिद्धांत पे सारी पार्टी आ गई हैं। इंडिया गठबंधन ने पूरी तरीके से सामाजिक न्याय के सिद्धांत पे चुनाव लड़ने का और वोट मांगने का जिम्मा ले लिया है, लेकिन उनके आचरण में अगर न्याय नहीं होगा तो सरकार बनाने के बाद हो सकता है वो भी इग्नोर करना शुरू कर दें। तो मैं चाहता हूं कि इंडिया गठबंधन जीते, लेकिन जनता को मैं कहना चाहता हूं गर्दन पकड़ के रखना, ताकि इंडिया के गठबंधन से भी आप उन सारे वादों को पूरा करा सकें जिनको वायदा करके वो आप आपका वोट लेने वाले हैं।
परमानेंट इलाज नहीं है, परमानेंट परमानेंट इलाज नहीं है अगर इंडिया गठबंधन में जीतता है तो, क्योंकि उसमें भी तमाम स्लीपर सेल के लोग एक्टिव रहेंगे।
देना इनको ही है, मुश्किल है। नहीं, एक चीज और है ना, उसमें विल पावर चाहिए।
हाँ।
वो जो लोग हैं जो सारे संसाधनों पे कब्जा रखते हैं, सारी ऊंचे पदों पे कब्जा रखते हैं, वो हमेशा सत्ता ताकत के साथ बदलते हैं। जब तक कांग्रेस मजबूत थी तो कांग्रेस में थे, कांग्रेस कमजोर शुरू शुरू होनी हुई और बीजेपी मजबूत हुई तो बीजेपी में चले गए, वहां भी सब प्रभुत्व उनके पास है। अब जब लग रहा है कि एनडीए डूबने वाला है, आप देखना बहुत तेजी से वहां से वो निकल निकल के फिर अब इस इंडिया गठबंधन की पार्टी में आके चुनाव लड़ेंगे और फिर यहाँ वो सारे मेन पदों पर बैठ जाएंगे।
दूसरी बात, इस एनडीए ने पिछले कुछ वर्षों में हर जगह, सारे यूनिवर्सिटीज़ में, सारी जुडिशरी में, सारे बड़े पदों पर सब जगह अपने लोग प्लांट कर दिए हैं। तो जिनको एग्जीक्यूट करना है, जिनको सामाजिक न्याय के सिद्धांत पे काम करना है, वो तो असमानता वाले सोच वाले लोग हैं। तो सरकार बनने के बाद भी रास्ता आस्था आसान रास्ता आसान होने वाला नहीं है रास्ता। उसको इंडिया गठबंधन को पूरी तरीके उसके ऊपर दबाव बना के रखना पड़ेगा, इसके लिए जनता को एकजुट होना पड़ेगा।
सहूलियत मिलेगी, इलाज नहीं।
हाँ इलाज नहीं, इलाज तब मिलेगा जब S C S T OBC minority के लोग मुद्दों पर एकजुट हो जाएं। ठीक है, एनडीए से परेशान है तो एनडीए को हराने के लिए आप इंडिया को जिता रहे हो, लेकिन इंडिया जीतने के बाद आपके लिए काम करे, इसके लिए आपको एकजुट होकर मजबूती से दबाव बनाना पड़ेगा।
सर, देश के उपराष्ट्रपति हैं जगदीप धनखड़ साहब, वो तेरह महीनों में सत्रह बार राजस्थान का दौरा कर चुके हैं। वहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत, वे साफ तौर पे कहते हैं, महामहिम जी आप दौरा मत कीजिए, राजस्थान मत आइए। कैसे देखते हैं आप?
देखिए, वो क्या कहते हैं क्या नहीं करते हैं, मैं उस पर बिल्कुल आ, मेरा कोई सरोकार नहीं है। मेरा तो सरोकार S C S T OBC minority के मुद्दों पर है, उनको स्ट्रेंथन करने पर है, जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी। इस सिद्धांत को जब तक इफेक्टिव तरीके से लागू ना करवा दें, जब तक इस महिला आरक्षण के अंदर S C S T OBC minority को 50 परसेंट आरक्षण दिलवा के और उस 50 परसेंट महिला आरक्षण में से उनको हिस्सा ना दिलवा दें, ना कि एस सी एस टी वाले में से काट के, तब तक हमारी लड़ाई जारी रहेगी।
और इंडिया ऑप्शन नहीं है उसका।
अभी इंडिया को पहले जिता दें और साथ में मुद्दों पर जिताएंगे तो मुद्दे पर ही रखेंगे, उनको बाहर भागने नहीं देंगे हम।
लेकिन क्या उम्मीद की जाए राहुल गांधी से? राहुल गांधी जनेऊ दिखाते रहते हैं, एक तरीके से बताने की कोशिश करते हैं, देखिए मैं तो पंडित हूं, मैं तो कट्टर हिंदू हूं, यही बताने की कोशिश करते हैं। आजकल वे जातिगत जनगणना की बात कर रहे हैं, आरक्षण की बात कर रहे हैं।
देखिए, ओवरऑल अगर बात की जाए तो कम से कम राहुल गांधी में पिछले एक साल में काफ़ी बड़ा परिवर्तन आया है। पहले कभी उन्होंने सामाजिक न्याय के सिद्धांत की बात नहीं की, आज वो सामाजिक न्याय के सिद्धांत की बात कर रहे हैं। आज वो S C S T OBC minority की महिला के रिजर्वेशन पे भी बात कर रहे हैं। आज वो जातिगत जनगणना, जिस जनगणना करा के वो आंकड़े तक जारी नहीं कर पाए, आज वो उसी जातिगत जनगणना कराने की बात कर रहे हैं। तो अब हमारे सामाजिक न्याय के सिद्धांत पे वो आ गए तो मैं तो उनका स्वागत करता हूँ, लेकिन साथ में ध्यान रहे केवल शब्दों पे नहीं जाना, जब तक इफेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन ना हो जाए तब तक रुकना नहीं है।
सर, एक खबर निकल के आ रही है कि राजस्थान से वसुंधरा राजे को ठिकाने लगाया जा रहा है, मध्य प्रदेश से शिवराज सिंह चौहान को, छत्तीसगढ़ से रमन सिंह को। और ये तीनों जो नेता हैं बीजेपी के बड़े दिग्गज नेता हुआ करते थे, मुख्यमंत्री रह चुके हैं।
देखिए, बीजेपी बेसिकली तो ब्राह्मण पार्टी है। पहले कांग्रेस ब्राह्मण पार्टी थी, अब बीजेपी ब्राह्मण पार्टी है। क्योंकि ब्राह्मण हमेशा ताकत के साथ जाता है, वो राजा किसी को भी बनाए लेकिन सारा कंट्रोल अपने हाथ में रखता है। तो ये शुरू से होता आया है। मैंने कहा ना, जब कांग्रेस ताकत में थी तो कांग्रेस में सारे उच्च पदों पे ब्राह्मण थे, और जब भाजपा बनी तो भाजपा में भी सारे उच्च पदों पे ब्राह्मण हैं। तो वो कोई ऐसा अनहोनी वाली बात नहीं जिसमें हमें आश्चर्यचकित होना चाहिए। एससी का इस्तेमाल वो करते हैं, एसटी का वो करते हैं, OBC का वो करते हैं, और ब्राह्मण का वो करते हैं, वो बनियों का और क्षत्रियों का वो करते हैं। वो सबका इस्तेमाल करना जानते हैं, उनके अंदर ये काबिलियत है। ये काबिलियत आपको भी सीखनी चाहिए, बाकी लोगों को भी सीखनी चाहिए कि कैसे दूसरों का इस्तेमाल करके अपना समाज को ताकतवर बनाया जाए।
हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, तो उनका एक वीडियो वायरल हो रहा है, ग्यारह सेकंड का है, उसमें वो किसी चैनल की बात कर रहे हैं, उसको सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए।
मैं एक बात पूछना चाहता हूं पहले आपसे, ये बताइए, जो क्षत्रिय कौम है उनके रजवाड़े तो रहे नहीं, जमीनें भी धीरे धीरे खत्म हो गई उनकी, नौकरियों में वो आ नहीं पाए, पढ़ाई में वो लोग उतने आगे आ नहीं पाए। तो अगर देखा जाए पिछड़ेपन के मामले में तो सबसे ज़्यादा क्षत्रिय समाज पिछड़ गया है। और ब्राह्मण ने सिर्फ उसको क्षत्रिय कह के मूंछ पनवा पनवा के उसको इतना हुआ बनाया और अंदर ही अंदर क्षत्रिय बेचारा खत्म हो गया है। आज क्षत्रिय लोग जगह जगह चौकीदारी करते घूम रहे हैं, जमीनें उनकी खत्म होगी, राजपाट उनके पास है नहीं, नौकरियों में वो है नहीं कहीं, पढ़ाई में वो कहीं है नहीं।
राज रियासत हुआ करता था एक वक्त था,
तो अब वो खामे का मूंछ पे ताप देते रहे, उनको ये समझ ही नहीं आ रहा तुम्हारा सब कुछ लूट चुका, लूटा किसने, उस पर अगर आंख खोल के देख ले तो एकदम तस्वीर बदल जाएगी।
समझ नहीं पा रहे हैं वे लोग, ना खोलकर देख पा रहे हैं।
आज नहीं समझे लेकिन कल समझेंगे। समझ तो सबको आएगा, खाना खाते हैं सब, बुद्धि तो सब में होती है। जैसे वो अपनी हकीकत स्थिति देखेंगे हम कहाँ थे और कहाँ चले गए, तब उन्हें पता लगेगा उनकी हकमारी किसने की है। इंतजार कीजिए, ऐसा नहीं है कि क्षत्रिय लोगों को समझ नहीं आएगा, आएगा।
जो तमाम ठाकुर हैं, क्षत्रिय लोग हैं, देख रहे हैं, उनसे क्या कहेंगे आप? कौन से लोग हैं जो उनके हकों पर डा, डाका डाल रहे हैं?
देखिए एक बात समझिए, कितने लोग सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में उनके जज बन रहे हैं, कितने लोग उनके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में सेक्रेटरीज बन रहे हैं, कितने लोग उनके स्टेट गवर्नमेंट में सेक्रेटरीज बन रहे हैं, कितने लोग उनके कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पे पहुंचे हैं, कितने लोग उनके सिविल सर्विसेज में क्वालिफाई हुए हैं, कितने लोग उनके प्रोफेसर्स हैं।
जीरो।
अरे एक एक चीज़ का आंकड़ा निकाल के खुद क्षत्रिय लोग अपना देख लें और जाने कि वो कहाँ थे, आज कहाँ हैं। वो लगभग बर्बाद हो गए हैं, उनको समझ ही नहीं आ रहा। आप खाली मूछ पे ताव देने से थोड़ा ना होगा, मैं ठाकुर हूँ कहते रहो मैं ठाकुर हूँ, पर तुम्हारी तो जमीन तो खत्म ही हो गई है। उनको समझना पड़ेगा मानवता से बड़ा कोई दूसरा धर्म नहीं होता।
आप धर्म के ठेकेदार मत बनो, इंसान बनो, और आप भी, आपकी जितनी जनसंख्या है उतनी हिस्सेदारी आपको भी मिलनी चाहिए। मैं इस सिद्धांत का को समर्थक हूँ कि जो क्षत्रिय समाज है उसको भी सभी संसाधनों में, सभी क्षेत्रों में बराबर हिस्सेदारी मिलनी चाहिए उनकी जनसंख्या अनुपात में।
चलिए S C S T O B C के साथ अब जो तमाम ठाकुर हैं, क्षत्रिय हैं, उन लोगों भी सामने आना चाहिए और उन लोगों को भी ये कहना चाहिए कि जितनी हमारी संख्या है उस हिसाब से हमको हक दिया जाए, हाँ, हमको हिस्सा दिया जाए। सर, नरेंद्र मोदी जी का, प्रधानमंत्री का एक वीडियो वायरल हो रहा है, ग्यारह सेकंड का वीडियो है। साफ तौर पे उसमें कह रहे हैं कि आ, कोई चैनल है, यूट्यूब चैनल, उसको सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, जिससे सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे।
देखिए, एक बार वो जियो के लिए भी प्रचार किया था उन्होंने, तो जियो का प्रचार करके बीएसएनएल और एमटीएनएल खत्म कर दिया।
हम्म।
तो मैं उनको गंभीरता से नहीं लेता हूँ, क्योंकि उन्हें देश से, देश के लोगों से प्यार नहीं है। OBC वो क्लेम करते हैं, पर OBC के लिए कोई एक काम उन्होंने नहीं किया। जातिगत जनगणना को उन्होंने साफ मना कर दिया। OBC की जातिगत जनगणना का इतना बड़ा मुद्दा है, और इस महिला आरक्षण में OBC की महिलाओं को रिजर्वेशन दे, देने से उन्होंने इनकार कर दिया। फिर काहे को OBC हैं? कहते हैं मैं OBC हूँ, गरीब का बेटा हूँ, और गरीब को हक देने को तैयार नहीं है। तो इस तरह के फर्जी चीज़ों को मैं किसी सूरत में स्वीकार करने को तैयार नहीं हूँ।
चलिए, फर्जी चीज़ों को स्वीकार का नहीं करेंगे, रा, RAJENDRA PAL GAUTAM जी साफ तौर पे कह रहे हैं। पूरी बातचीत पर आप लोग अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। कैमरा पर्सन आशीष के साथ मैं नवीन कुमार।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।